Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 19 मई 2023 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को देख लेते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और हाँ, अगर आपको इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप crazy gk trick के एप्लीकेशन से या फिर crazy gk trick के टेलीग्राम चैनल से इसकी पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट कलेक्ट कर सकते हैं। वहां पर जाकर ईजिली आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आइए 19 मई 2023 के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्री किरेन रिजिजू के स्थान पर भारत के कानून मंत्री कौन बनाए गए हैं? तो देखिए, अभी तक किरेन रिजिजू भारत के कानून मंत्री थे। अब इनके स्थान पर अर्जुन राम मेघवाल को भारत का हाल ही में नया कानून मंत्री बनाया गया है। अब किरण रिजिजू जो कि कानून मंत्री थे, इनका मंत्रालय बदलकर देखिए इन्हें अर्थ और साइंस मिनिस्ट्री दे दी गई है। अब किरण रिजिजू भारत के अर्थ साइंस मिनिस्टर है। तो भारत के लॉ मिनिस्टर अब कौन हो गए हैं? तो ये बन गए हैं अर्जुन मेघवाल। देखिए, पहले से ही अर्जुन मेघवाल 2019 से ही संसदीय मामलों, भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम राज्य मंत्री थे। अब मेघवाल को लॉ मिनिस्ट्री का भी प्रभार दे दिया गया है। अर्जुन राम मेघवाल देखिए राजस्थान से बिलोंग करते हैं। 2009 से ये राजस्थान के बीकानेर से सांसद है। और अगर हम किरण रिजिजू की बात करें, जिन्हें अर्थ साइंस मिनिस्ट्री दी गई है, ये भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से आते हैं। ये अरुणाचल प्रदेश की पश्चिमी लोकसभा सीट से बीजेपी के सांसद हैं, जिन्हें हाल ही में अर्थ साइंस मिनिस्ट्री दी गई है। तो यहाँ पर क्वेश्चन कानून मंत्री से है कि लॉ मिनिस्टर कौन बने हैं, तो ये बने हैं अर्जुन राम मेघवाल। याद रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना शुरू की गई है? मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना जो कि युवाओं में पहले स्किल डेवलपमेंट और बाद में उनके धन कमाई से संबंधित है। इसी योजना को मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के नाम से पुकारा जाता है, जो कि हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। मध्य प्रदेश के युवाओं में रोजगार के सृजन के उद्देश्य से इस योजना को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है। यहाँ पर आप इमेज देख सकते हैं, एमपी के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा हाल ही में इस योजना को लॉन्च किया गया है। इस योजना के तहत राज्य के जो युवा हैं उन्हें देखिए नए नए अवसर प्रदान किए जाएंगे, वो अपनी हॉबी के अनुरूप कोई काम को चूज कर सके और उस काम को सीख सके। इस उद्देश्य से इन्हें सरकार की तरफ से हर महीने एक निश्चित रकम दी जाने वाली है। इस योजना के माध्यम से प्रदेश के युवाओं को सक्षम बनाना और स्वाभिमानी बनाना राज्य सरकार का मुख्य लक्ष्य है।
अब इस योजना का बेनिफिट किस एज ग्रुप के लोगों को मिलेगा? तो देखिए, मध्य प्रदेश में 18 से लेकर 29 साल के जो युवा हैं उन्हें इस योजना का बेनिफिट दिया जाएगा। इस योजना के तहत देखिए, राज्य के जो फिफ्थ और ट्वेल्थ पास आउट युवा हैं उन्हें आठ हज़ार रुपये तक, आईआईटी पास आउट जो युवा हैं उन्हें साढ़े आठ हज़ार रुपये तक, डिप्लोमा होल्डर जो युवा हैं उन्हें नौ हज़ार रुपये तक और राज्य के जो ग्रेजुएट और हाईली ग्रेजुएट युवा हैं उन्हें दस हज़ार रुपये तक प्रतिमाह राज्य सरकार के द्वारा प्रदान किया जाएगा। तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना हाल ही में एमपी गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है। अगर हम एमपी गवर्नमेंट की अदर दो इंपॉर्टेंट स्कीम्स की बात करें तो ये काफ़ी सुर्खियों में है। पहली है मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना, ये हाल ही में 2023 में ही लॉन्च की गई है और इसके पहले आई थी लाडली लक्ष्मी योजना जो कि एमपी गवर्नमेंट के द्वारा 2007 में लाई गई थी। तो ये दोनों ही योजना काफ़ी सुर्खियों में रहती है, तो इन्हें भी याद रखिए। और मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। हाल ही में turning off the tap, how the world can end plastic pollution and create a circular economic नामक रिपोर्ट किसने लॉन्च की? तो देखिए, रिपोर्ट को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्लास्टिक के यूज़ को कंट्रोल करने के लिए ये रिपोर्ट लाई गई है। ये जो रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई है। आंसर ए हो जाएगा। आप यहाँ पर इमेज देख सकते हैं, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने हाल ही में इस रिपोर्ट को लॉन्च किया है। देखिए, एनवायरनमेंट की रक्षा का काम इस संस्थान का है, मुख्य उद्देश्य है, तो इसी के द्वारा प्लास्टिक को कंट्रोल के लिए लाई गई होगी, सीधी सी बात है। तो ये योजना यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की योजना है। अब उद्देश्य क्या है? तो देखिए, रिपोर्ट का उद्देश्य प्लास्टिक प्रदूषण को मात देने के लिए दुनिया की पहली इंटरनेशनल प्लास्टिक ट्रीटी पर सहमति जताना इस रिपोर्ट का मुख्य उद्देश्य है। इस रिपोर्ट में देखिए कहा गया है कि वैश्विक प्लास्टिक प्रदूषण को 2040 तक 80% तक कम किया जा सकता है अगर सभी देशों की कंपनियां और सभी देश अपने यहाँ पर जो रिसोर्सेस हैं उनका यूज़ करते हुए प्लास्टिक से संबंधित अपनी नीतियों और बाजार में बदलाव करें। इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि हर साल पूरे विश्व में लगभग 400 मिलियन टन प्लास्टिक का कचरा उत्पन्न होता है। यदि बदलाव किया जाए तो प्लास्टिक के उपयोग को 80% तक कम किया जा सकता है और इससे प्रतिवर्ष 500 मिलियन टन तक CO2 उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। तो टर्निंग ऑफ the tap नाम की ये जो रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई है, जो कि पूरे वर्ल्ड में प्लास्टिक के कंट्रोल और उसके लिए पूरे वर्ल्ड एक ट्रीटी पर सहमत हो इसके उद्देश्य से काम कर रही है।
नेक्स्ट देखिए, दक्षिण एशियाई युवा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो हाल ही में दक्षिण एशियाई युवा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 का आयोजन अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। ईटानगर अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है, जहां पर इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। अब देखिए, इस चैंपियनशिप की अगर हम बात करें तो इसमें छह देशों ने भाग लिया है, जो कि दक्षिण एशियाई देश है। भूटान, बांग्लादेश, भारत, मालदीव, श्रीलंका और नेपाल के लगभग 100 से अधिक एथलीट्स ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया। अब इसमें देखिए, अंडर 19 बॉयज सिंगल इवेंट में भारतीय खिलाड़ी अंकुर भट्टाचार्य ने भारत के ही पारस जैन को हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। इसके अलावा under 19 girls single event में भारतीय खिलाड़ी सुहाना सैनी ने भारत की ही यशस्विनी घोरपड़े को हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। मिक्स डबल्स की बात करें तो भारतीय खिलाड़ी पायस जैन और यशस्विनी घोरपड़े ने मालदीव के दो खिलाड़ी, मतलब वो जो मिक्स डबल्स में खेल रहे थे, अखियार अहमद खालिद और फातिमत धीमा अली को हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम इस प्रतियोगिता में किया है। तो वैसे अंडर 19 प्रतियोगिता के विनर पूछे नहीं जाते, लेकिन मैंने आपको इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पर समझा दिया है। आप तो ये याद रखिए कि दक्षिण एशियाई युवा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 का आयोजन अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में किया गया है। अगर आपको क्वेश्चन आएगा तो यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद देखिए, हाल ही में प्रसिद्ध टेनिस प्लेयर ओवेन डेविडसन का निधन हो गया। इनका संबंध किस देश से है? ओवेन डेविडसन जो कि प्रसिद्ध टेनिस प्लेयर है, ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, जिनका हाल ही में देखिए 79 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इन्होंने टेनिस की काफ़ी प्रतियोगिताएं जीती है। देखिए, इन्होंने मिक्स डबल्स का खिताब 11 बार जीता है और मेंस डबल्स का खिताब दो बार अपने नाम किया है। इन्होंने देखिए बिली जीन किंग के साथ मिलकर 1960 के दशक के मध्य से लेकर 1970 तक अपने करियर में आठ ग्रेड स्लैम प्रतियोगिताएं जीती है। 1967 में टेनिस के इतिहास में एक ही साल में चार इंपॉर्टेंट मिक्स डबल्स जीतने वाले ये दुनिया के तीसरे खिलाड़ी बन गए थे। हाल ही में 79 वर्ष की आयु में ओवेन डेविडसन का निधन हो गया, जो कि ऑस्ट्रेलिया के टेनिस प्लेयर थे। राष्ट्रीय आयुष मिशन सम्मेलन कहाँ प्रारंभ किया गया? तो देखिए, ऐसे जो सम्मेलन होते हैं नॉर्मली नई दिल्ली में आयोजित किए जाते हैं। तो ये जो सम्मेलन या कॉन्फ्रेंस है ये भी नई दिल्ली में ही आयोजित किया गया है। भारत के आयुष मंत्रालय ने 18 से 19 मई 2023 तक नई दिल्ली में दो दिवसीय राष्ट्रीय आयुष मिशन सम्मेलन का आयोजन किया है।
भारत के आयुष और पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया था। अब देखिए उद्देश्य की बात करें तो भारत सरकार की आयुष्मान भारत योजना के तहत भारत में जो आयुष हेल्थ वेलनेस सेंटर हैं उनके माध्यम से देश भर में स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करना, उनकी क्वालिटी सुनिश्चित करना और अधिक से अधिक लोगों तक स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाना इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य था। तो यहाँ पर आपको उद्देश्य क्लियर हो गया होगा, पर्पस क्लियर हो गया होगा कि इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने का उद्देश्य क्या है। अब देखिए अगर हम नेशनल आयुष मिशन की बात करें तो इस मिशन को 2014 में लॉन्च किया गया था। भारत के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा आयुष विभाग को प्रारंभ किया गया था ताकि देश के दूर दराज तक ऐसे इलाके जहां पर स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाना बहुत ही डिफिकल्ट है, वहां तक स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाया जा सके। इसके उद्देश्य से ये राष्ट्र आयुष मिशन राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम करता है। हाल ही में भारत में राष्ट्र आयुष मिशन सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। हाल ही में ओडिशा राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस किन दो स्टेशनों के मध्य शुरू की गई है? तो ओडिशा राज्य की पहली वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत ओडिशा के पुरी से लेकर कोलकाता के हावड़ा तक की गई है। आंसर डी हो जाएगा। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 18 मई को इस ट्रेन की शुरुआत ओडिशा में की, जो कि देखिए ओडिशा के पुरी से लेकर कोलकाता के हावड़ा के मध्य चलने वाली है। वंदे भारत ट्रेन के अनावरण के अलावा नरेंद्र मोदी ने ओडिशा में देखिए 8000 करोड़ से अधिक की रेल परियोजनाओं की भी शुरुआत की है। तो ओडिशा की पहली वंदे भारत ट्रेन ओडिशा के पुरी से लेकर कोलकाता के हावड़ा के मध्य चलाई जाएगी। अब देखिए अगर हम वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की बात करें तो इसे ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है। ये एक भारतीय सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जो कि भारत की पहली इंजन लेस ट्रेन भी है। ये पूरी तरह से भारत में ही डिजाइन हुई है और इसका निर्माण भी भारत में ही हुआ है। भारत की सबसे पहली वंदे भारत ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य में चलाई गई थी। ओडिशा की पहली वंदे भारत ओडिशा के पुरी से लेकर कलकत्ता के हावड़ा तक चलाई जाएगी। इसके बाद एक और क्वेश्चन देखिए, supreme court on commercial arbitration नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक को हाल ही में डॉक्टर मनोज कुमार के द्वारा लिखा गया है। अब ये बुक किससे रिलेट करती है? तो देखिए भारत में जो आर्बिट्रेशन एक्ट 1940 और 1996 हैं, इसके तहत सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 1988 से लेकर 2022 तक जितने भी निर्णय दिए गए हैं उन सभी निर्णयों का संकलन इस बुक में किया गया है। ये मध्यस्थता कानून है फ्रेंड्स। देश में मध्यस्थता के विकास को देखते हुए पिछली शताब्दी में कानून कैसे विकसित हुआ और इस पर बेहतर समझ रखने के लिए वाणिज्यिक मध्यस्थता पर सुप्रीम कोर्ट के सभी महत्वपूर्ण जो निर्णय आज तक आए हैं उन सभी को एक स्थान पर संकलित करने के उद्देश्य से इस पुस्तक को लिखा गया है।
तो Supreme Court on Commercial Arbitration नाम की जो पुस्तक है इसे डॉक्टर मनोज कुमार के द्वारा लिखा गया है। हाल ही में सांसद रतन लाल कटारिया का निधन हो गया, इनका संबंध किस राज्य से था? तो देखिए रतन लाल कटारिया हरियाणा के अंबाला से बीजेपी सांसद और पूर्व मंत्री रह चुके हैं। इनका हाल ही में देखिए निधन हो गया है, तो आंसर बी हो जाएगा। ये कहाँ से सांसद थे? हरियाणा के अंबाला निर्वाचन क्षेत्र से ये लोकसभा के सांसद थे। इसके बाद आज के करंट अफेयर का लास्ट क्वेश्चन देखिए, फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए ये जो टफ सा नाम है ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। एक बार फिर देखते हैं, Chevalier de la Legion d'Honneur, इससे हाल ही में एन चंद्रशेखरन को सम्मानित किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। अब क्वेश्चन आता है कि एन चंद्रशेखरन कौन है? तो देखिए ये टाटा समूह के वर्तमान में अध्यक्ष है। इन्हें भारत और फ्रांस के बीच में व्यापार संबंधों को मजबूत करने के लिए उनके दिए गए योगदान के कारण इस सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। Chevalier de la Legion d'Honneur France का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जो कि हाल ही में टाटा समूह के अध्यक्ष एन चंद्रशेखरन को दिया गया है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 19 मई 2023 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस कर लिया। अब आइए हम फैक्ट शीट को डिस्कस कर लेते हैं। आज की फैक्ट शीट में हम 2023 में ऐसे खिलाड़ी जो चर्चा में रहे हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए शरद कमल अंचता, इन्हें हाल ही में 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है। पीटी उषा, इन्हें भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष चुना गया था। सरबजोत सिंह, भोपाल में आयोजित शूटिंग वर्ल्ड कप 2023 में इन्होंने शूटिंग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। इसके बाद देखिए निखत जरीन की अगर हम बात करें तो इन्होंने वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में 50 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। सायंतन दास भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं, जो कि भारत के पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। सैम करन ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि आईपीएल ऑक्शन 2023 में सबसे महंगे खिलाड़ी बिके हैं। किलियन एम्बाप्पे की बात करें तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए इन्हें गोल्डन बूट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। निखत जरीन की ही तरह लवलीना बोरगोहेन ने वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में 75 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। लास्ट में देखिए हरमनप्रीत कौर, जो कि भारत की महिला क्रिकेट खिलाड़ी है, इन्हें Wisden cricketer of the year 2023 से सम्मानित किया गया है।
तो यहाँ पर ये सभी ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि 2023 में किसी ना किसी वजह से सुर्खियों में रहे हैं, कोई ना कोई पुरस्कार इन्होंने जीता है, तो इन सभी को याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब आ जाइए हम लास्ट डे मतलब 18 मई 2023 के सभी Current Affairs को एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ताकि अगर आपको याद नहीं हुए हों या कोई भी कंफ्यूजन हो तो यहाँ पर वो आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। पहला देखिए, ऑपरेशन समुद्रगुप्त का संबंध किससे है? तो operation Samudragupta narcotics control bureau और भारतीय नौसेना का एक जॉइंट ऑपरेशन है, जो कि समुद्र के रास्ते होने वाली अवैध ड्रग तस्करी को रोकने के लिए लाया गया है। हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग के चेयरमैन पद की शपथ किसने ली है? तो upssc के चेयरमैन पद की शपथ डॉक्टर मनोज सोनी ने ली है। किस राज्य सरकार द्वारा महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अधीन आने वाले श्रमिकों के लिए कल्याण बोर्ड का गठन किया गया है? तो मनरेगा के अधीन आने वाले श्रमिकों के लिए कल्याण बोर्ड बनाने वाला पहला राज्य भारत का केरल राज्य है। Petroleum and natural gas regulatory board का चेयरमैन हाल ही में पंकज कुमार जैन को बनाया गया है। ई चिट्स एप्लीकेशन का संबंध भारत के आंध्र प्रदेश राज्य से है। इंटरनेशनल म्यूजियम एक्सपो 2023 का आयोजन भारत के नई दिल्ली में किया गया है। सागर परिक्रमा कार्यक्रम का संबंध केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय से है, जो कि मत्स्य पालन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लाया गया है। विश्व दूरसंचार दिवस हर साल 17 मई को मनाया जाता है। किस कंपनी ने Watson X AI data platform को लॉन्च किया? तो Watson X AI data platform को हाल ही में आईबीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है, जो कि एक इंटरनेशनल आईटी कंपनी है। लास्ट देखिए, भारतीय सेना ने किस राज्य में संयुक्त बाढ़ राहत अभ्यास जल राहत का आयोजन किया? तो भारतीय सेना के द्वारा हाल ही में जल राहत नाम की संयुक्त बाढ़ राहत अभ्यास का आयोजन भारत के असम राज्य में किया गया है। क्लियर? तो ये लास्ट डे के सभी Current Affairs हैं जो कि हमने लास्ट डे डिस्कस किए थे। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? अभी भारत के नए कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल बनाए गए हैं। आपको कमेंट में बताना है कि भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे। आप सभी इन्हें जानते हैं, काफ़ी फेमस पर्सनालिटी है, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, इससे हमको पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कितनी पावरफुल है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।